दुखिया मजूर की महनत पर कब तलक मलाई उड़ती रहे कि गुडगान गलत गाई इंहारे बस्क नाही गुडगान गलत गाई ये हमरे बसक नाही जाहिल का सिर जुकाई ये हमरे बसक नाही होए भले गरीवी मा और गील आटा मुल कलम बें चिडाई ये हमरे बसक नाही तो ये उन्ही का मुक्तक है और उन्ही के सब्दों में मैंने बताया और अक्षार सा इसका पालन उन्होंने जीवन भर किया भी कि अपनी कलम को अपने साहित को सुरक्षित रखा किसी भी प्रकार से लालच के बस में या चाद कारिता में कभी भी साहित पर आच नहीं आने दि इन्हों ने एक आईसी कविटा लिखा कि जो देन हीं दुखियों के हिट में कविटा गई है कि दुखिया मजूई की रोटी पर कब तलक मलाई उड़त रहे इनकी जोपड़िन पर कब तक महलन के साहनाई वज़त रहे पिता जी हमरे 20-22 साल की अवस्था से कविता लिखाब शुरू करें और 82-83 उमर पहुंचत पहुंचत कतम हो गी है लेकिन हम यह समझी थी कि जीवन के जो सबसे ज्यादा समय है उक किवल एक विशापी लिखे हैं सोसित, धलित, गरीब, मजदूर पहले यह राजनैतिक ब्यक्ति थे, सोस्लिस पाल्टी के नेता थे और सोस्लिस पाल्टी में जब यह भासर दिया करते थे तो बीच बीच में स्वारचित कविताएं यह पढ़ते थे और बाद में जब डाक्टर लोहिया का सानित धीन को मिलना बंद हो गया तो यह पूरता साहित में आ गए और साहित की सेवह करने लगे जोन पार्टी के चुनाउण निसान रहान है, वोपे घीत लिखत रहे हैं, समाज बात के सिधान पर गीत लिखत रहे, तो यह एतना लिखे हैं कि कब जगवा भारत के गरीब कब इनक़ाब लए उभ्यातु कब खड़े जो प चाहे कहरवा हो, चाहे बिरहा हो, और कजरी हो, सोहर हो. इनके सबसे प्रचलित जो रचनाब है, जो उन दूर दूर तक जोनी रचना से जाना गए, उन रचना कथरी है. कुचरी तोहार गनू जाने, जे करई गुजारा कथरी मा, लोटें लर जाठाया हंतारा पर्यौार फितनी अनमोल यहा कथरी नमोल बिकानू हटिया मा, मोलतों का देखे घरे घरे सब जने बिचाये खटिया मा, हमरे पर्खे तोहरे बल पढ़े गांधि गउतम भगान भगव गांधी जी का नाम आया है समता समाज की सेवा मां आपन जीवन तु दान देहू बैठाईू बगल गरीबन का तंको तूना अपमान क्यों लोक तंत्र के यह बग्या मां जब जब लाग टिकोरा क्यों नपाइस चटनियू भरका क्यों तूरिस भरी जुआ तो यह जोन परमप का जो सामान ने और उसको बिलो नार्मल कहले आती सामान ने जो जंजीवन था उससे उनका लगाऊ जुडाओ था असल में आजाज जी ना गाउं से जुड़े भी विक्ति थे और जो गाउं की बोलीबानी है उसमें लिखते भी थे और उसे में की रचे वसे थे जैसे आजाज जी ने इसको लिखने के लिए कोई कल्पना नहीं किये, जो भी उनके साही तिमया है, आजाज जी का भोगा हुआ सत्य है, उन्होंने कभी उसको भोगा था, उसी को उन्होंने कागज पर के वल उतारा है। और इच एतना आई है सामाजिक अंदोलन से। बिना भीटा काटे हुए गड़ही कभी भी पट नहीं सकते हैं। भीटा काटना पड़ेगा। और ऐसी बात क्यों आजाज जी कह सकते हैं। जुमेए खाँ आजात के कविता मा प्रतिरोध बहुत साहज रूप से है। जब उनका कविता जब इस्त्री के दर्द महसूस करत है। तब उन पुरुस के खिलाव प्रतिरोध करत है। मर्दन के खिलाव प्रतिरोध करत है। उनके अत्याचार के खिलाव प्रतिरोध करत है। वही कविता जब गरीब के दर्द का महसूस करत है। तब उन कविता अमीरन के खिलाव प्रतिरोध करत है। और जब कविता सोशितन के दर्द महसूस करत है। तो सोशकन के खिलाव प्रतिरोध करत है यह वन सबसे बड़ी बात है कि जोन शक्ती सोसन के पीछे है वका जुमेख आजाद बहुत अच्छी तरीके से पहचान थी यही लिए उनके प्रतिरोध मा जोन वर्ग सत्र है वका एकदम साफ पहचान कीन गए है और उनके जो गीत थे उस जवाने के जैसे है जो घर ग्रहस्ती के काम थे भाला अभा लगा रहाते समय कांसा जीट आवरतें गाती हैं तो वहां भी उन्होंने प्रेम और देस प्रेम पिरोया है उन गीतों में भी यह लगवाही का गीत बुराहरी का गीत या कोई कई चक्की चला रहा है यहां पीस रहा है उस समय का जितने भी गीत आप उनकी रचनाओं पढ़ेंगे सारे गीतों में उसोसन जलकता हुआ दिखेगा आपको परदे के पीछे से आपको कभीता तो हमेशा दीन दुखियन पर और गरीबन पर पूजी पर जो कुछ लोग काधियार हो गया है खेत और जमीन पर कुछ लोगों काध सब्सक्राइब भारती भाव से आरती साज के लीडरन के जनम दिन मनावत रहा तेल चाही खरीदी बलाइके से हम मुल प्रगत पत्प दीना जरावत रहा है एक चीज और है कि आजाज जी कुछ बहुत अच्छे ब्यंग लिखे जो बहुत कम उसुनाते थे लेकिन हम लोग जब बैठते थे उनके बीत तो उसको सुनना चाहे रहता है और ब्यंगों में भी अपनी एक मर्यादा थी और बहुत वाहवाही और तालिया मिली जैसे उनका अपना एक ब्यंग था कि एक गांधी जी की इस्तिति जो आद्देश में उसको लेकर उन्होंने लिखा था कि मार्ग मैखाने से होकर ही गुजरता है एक बार कविता करने गए तो लोगों ने कहा कि आजाजी आपके गाहों का नाम क्यों लिपनी पोतनी गोबली पड़ी है उनको बहुत बड़ी ठेस लगी और ठेस लगने के उपरांत उन्होंने जब मंट पर गए और बैठे तो उन् ने बताया कि जब लागी नबाबी दहु कब हूं तलवारी पित्ताव पुजावन का एक गया लेह ने गया चला ओका मौत के घाट उतारन का भाई गाय बड़ी हमरी नगरी भगवान का दूद च्रावन को जब नाम परागोबरी जर्मानस दीच पुकारन को एक प्रताब गढ़ में एक बहुत धनाद डिवक्त थे पंडी जी थे उनके पास पेट्रोल पंप थी और उन्होंने एक कभी सम्मेलन कायो जिन की अपने घर पे अपने घर पे अब कभी सम्मेलन या कभी गोश्टी आप जान लीजे उनके घर की आंगन में ही थी उनकी मम् सुनाने के लिए पढ़ने के लिए और लोग पढ़े कभीता जब आजाज जी की बारी आई तो पंडी जी के पास पेट्रोल पंप थी अब आजाज जी को आजात कौन बनाया इसी उधान से समझ में आ जाएगा आजाज जी ने वहाँ एक चार लाइन की कभीता पढ़ी कि म सकते दोसरा कोई नहीं कर सकता कि उधेराज के महतारी के है व्दैराज आब आज से सब कुछ कराया लेकिन यह का का शाति कभी गोस्ठी जीन कर आया कहें कहें का है कमा चाहिं कि न बतावा तो अब थाइस सब आयन तो नहीं आख खाएं पेन तो और बुलाई के और सब चला चूत प्यून की रचना थी उस जबाने में जहां खड़े होते थे कभी कभी तेस्ति बनती थी कि कभी सम्मेलनों के आयोजन ऐसे लोग करते थे जहां इस तरह की रचनाओं को लोग सुनना नहीं चाहते थे और आजाज जी की जब बारी आती थी तो वहां उस रचना को अब इस तरह की रचना जब कोई आदमी पढ़ेगा ऊहे कुकुरवा बसनौरे पर जोटका रहिया चाटे मुला कवो जो हमसे चुई जाय कुल परी वर्वादाटे ये मुला कभव जो हमसे चुई गया कुल पर वर्वादाटे फाटे शतिया मर लाला नु आ का नु मनाई हम ने हिंदू वही ना मुसल्मा आही जाद मनई के आटे पहरुआ आही जो नो कहात रहे ने वह जियत रहे अजुद्या का मंदिर वाला विवाद जब अपने चरम पे था तो आजाज जी केवल साहस कर सकते थे उनमें एक रचना लिखे कि राम रहीम तुहियो भईया मंदिर मसजिद माटी के राम रहीम तोइं वहं भईया मंदिर मसजिद माटी के और उसी रचना में था कि पंडित के घर होई निकासन अब्दुल छोड़ें गोला, मुल्ला जी महलूस सुने तो सिन्नी बाटें भोला, कहा रहा परहेज बतावा गुड़ चेनगा और लाटी के, राम रहीम तुई हो भाईया मंदिर मस्जिद माटी के. जुमेखा आजात्खियां जोन सेकुलरिजम है, जोन एक मजभी सोहार्द है, बहतर है वका कहा जाए कि कंपोजिट कल्चर, साजी संसकृति है, तो उन संसकृतिक रूप से ज़्यादा प्रतिबद्ध कविता है, ना कि धार्मिक जड़ता के उन खिलाफ बटे, जैसे अगर क्यवट पर कविता लिखा थी, या फिर राम पर या फिर कृष्ण पर कविता लिखा थी, तो उनके कविता लिखे के कोशी सी हुआत है, कि सांसकृतिक रूप से इन व्यक्तियन का इन चरित्रन का रखा जाए, और जाती और धरम के जोन विभाजन है, उन पीछे छूट ज रहे, तब बोल पड़े हन्मान लला भगवान के इस समझाई रहे, या हाथ से छूट जाई प्रभू तो बूड़े न का उतिराई रहे, अबे भाय भतीज अहां हमरे, चाही जोने घरे रुख जाई प्रभू, एक रोटीम लाला न पाला परी, चाहे जीवन भैटी की प्रभू, वहाने बास का पेड़ो जो इतना उंचा उठता है, फिर भी जुका हुगा होता है, जुमैखा आजाद अवद के गंगा जमनी तहजीब के प्रगतिशील क्रांतिकारी धारा के कभी हैं, उनकी रचनावन पूरी-पूरी आग थी, लोगों के अंदर छुपी हु से दूर थे, जो पहले से प्रतिश्ठित थे, वही रह गए, पाठकर में नए को लाने उभारने की कोई कोशिस हुई नहीं, जितने बड़े उसाहित्यकार थे, उसका अभी तक वास्तों मूल्यांकन नहीं हुआ है, जुमैखा आजाद के कभीता का अकादमिक महत्तु जैस मिलेक चाहत रहा, वस नहीं मिला, यहां कहीं नाइन साफी हुई है, जुमैखा आजाद के साथ, कि मोरी फुलो वारिया, फुलान बाके सारिया, कि रही रही गाम कैसे वान वाना, बुरा बिन मा हुआ गादेला वैटी को औरा, अका तो चारवा हावा चाना केलावाई हो र काता हुँतो बाजय आरा हारिया के छिमिया, तो काता बाजय गोरी कैकांगा नवाना, मोरी फुला वारिया, फुलान बाके सारिया, कि रही रही गाम कैसे वान वाना, ताल माता लाही बोलें बनमा मुराएला, अकातो पुरा वाही आक खींची रहे बायला, के हु बोलें ल अक्कात हुम्यला वामा भी चाय जार बाईला अंगुरी पाकाडी के ठुनूक राहे लारी का कि माईले बाई हम हुब जाना वाना मोरी फूला वारी या फूलान वाकस कि राही राही गाम कैसे वान वाना